सर्वेभ्यो नमो नमहा, भवताम सर्वेशाम, सम्स्कृत एपीजी पाटशालायाम, स्वागतम व्याहरामी पहम वैद्य सुब्रमन्या भिधे यहा, राष्ट्रिय संस्कृत संस्थानस्य, हिमाचलप प्रदेश स्थस्य, वेदव्यास परिसरे, व्याकरण विभागे, अध्यापकास्मि अस्मिन पाठे, शास्त्र निर्मान रीति निरूपनम, तथा सिध्धे शब्दार्त संवन्धे, इती वार्तिकम अधिकृत्यच, अहं प्रतिपादैतु मिच्छामी गतेशु पाठेशु, शब्दानुशाषनम, इती शब्दस्य अर्तह, तदफपरम शब्दानुशाषनस्य, प्रयोजनानी कानी, अत्रप्रतिपाद्यः विशयाह, यह शब्दाह वर्तते तस्यलक्षनम, तदफपरम अधिकारी कहा, अस्य शब्दानुशाषनस्य, इते एवं रित्या अनुभन्द चतुष्ट यम अधिकृत्या प्रतिपाधितं एवंच शब्दान शासनं इदानीं कर्तव्यं अपशब्देभ्या साधुषब्दान प्रतकृत्या ज्यानार्थं इदंशब्दान शासनं कर्तव्यं इति सिद्धं इवं शब्दान शाषनम कर्तव्यम इति सिद्धे सती कथम इदं सब्दान शाषनम कर्तव्यम इति जिग्ञासा मनसी उदेती तरही तस्य समाधान रूपेन अत्र भाष्य पस्पशान्निके शास्त्र निर्मान रीति निरूपन आधिकरणम आरब्धम वर्तते तत्र भाश्य वचनम वर्तदे इत्थम शब्दान शासनम इदानीम कर्तव्यम किम शब्दो पदेश कर्तव्यह आहोस्विद अपशब्दो पदेशह आहोस्विद उभयो पदेशह इती तत्र भाश्यकारेन प्रश्णह कृतः हा तत्र कथम कर्तव्यम इती अत्र प्रश्ण अपशब्दो पदेश द्वारा शब्दान शाषनम इदम कर्तव्यम उता अपशब्दो पदेश द्वारा शब्दान शाषनम इदम कर्तव्यम उभयो पदेशेन शब्दान शाषनम इदम कर्तव्यम कहा मार्गहत्रा श्रयनी यहा इती प्रश्नस्याश यहा तरही अस्य समा अन्यतरोपदेश नुभय विशयक मिंचान उन्यतरोपदेश नुभय विशयक प्रतीपति अर्चाधुशब्दानाम उपदेश ते अधिरिकताः क्रतुनुभय ते और भिन्नाह शब्दाः क्रतीवलुओ कतोस है येतत भिन्नाहा शब्दाहा साधवा प्रतीते भवती एवंच शब्दो पदेशाथ अपशब्द ज्नानम भवती एवंच अंजतरोपदेशाważ अलव अन्जतरोपदेशेनेव अन्जतर प्रतीते संभवात अत्र भाश्यकारेने यहां प्रश्णक्रता आहोस्वित उभयोपदेश अहा इती तत तावद अयुक्तम इत्याशंका क्रता आत्र तत भाश्यकारस्य प्रश्णवाक्ये यहां अम्शाह वर्तते आहोस्वित उभयोपदेश कर्तव्या इती तत किमर्थम उभयोपदेश कर्थव्य इत्याशंका येव किमर्थम अन्यतरोपदेशेन अन्यतर ज्ञानस्य संभवात उभयोपदेश विशयका आशंका अयुकता है ती अत्रप्रश्णाह उधिताह मनसे तरही उभयो पदेशा आत स्पष्टप्रतिपत्तिर भवती एते साधवाह शब्दा हा एते अपशब्दा हाईती स्पष्टप्रतिपत्तिर भवती अता हा उभयो पदेश विशेका अशंका चा अत्रभाश्य का रेन कृता अर्तात एते शब्दा प्रयोक्तव्याहिती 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 अपशब्दो प्रयोक्तव्याहिती अपशब्दो प्रयोक्तव्याहिती प्रयोक्तव्याहिती पंचा पंचा नखा भक्षयाह इत्युकते गम्यते एतत अस्माद अन्ये अभक्षयाह इती अभक्षय प्रतिशेदे नचा भक्षय नियमाहा तद जता अभक्षयाह ग्राम्य कुक्कुटाहा अभक्षयाह ग्राम्य सूकरह इत्युकते गम्यते एतत आरण्याह भक्षयाह इ अधिगंधे एव मेवा शब्दो पदेशे क्रतेसती गौहु इतययम सब्दाह सादु हु इत्युपदिष्टे सती तद भिन्नाहा ए शब्दाः गो प्रतिपादन आय प्रेयुज्यनते ते शब्दाहा अपसब्दाहा इती प्रतितिर भवत येवा तरही शब्दो पदेशे क्रियतेचेत तद भिन्नानाम अपशब्द ज्ञानाम अपशब्द ज्ञानाम अपशब्दो पदेशे कृतेसती तद भिन्नानाम शब्दानाम साधुत्व प्रती तिस्च भवती इत्युक्तम अत्र कष्चनी प्रश्न समुधें टी अत्र पंच पंच नकाहा भक्षयाहँ इती वाक्य मुक्तम अश्य नियमत्वम प्रतिपादितं अत्र भाष्यकरता अस्य नियमत्वम कथम यतहा अन्यस्मिन नये मीमामसक नये अस्य परिसंक्या विधाव प्रवेश अह वरतते मीमामसा शास्त्रे 55 नखा भक्षयाह इत्यस्य परिसंक्या विधिम्परती उदाहरत वर्तते अयम नियमाह अयम यहा प्रयोगाह वर्तते 55 नखा भक्षयाह इति तस्य परिसंक्या विधेहेकरते उदाहरनत्वेन तत्र प्रस्तुतम तत्र मीमामस्वा शास्त्रे त्रयाह विधयाह भवंती अपूर्व विधिही नियम विधिही परिसंख्या विधिही इति तत्र अस्य उदाहरनस्य परिसंख्या विधहु उदाहरतत्वेन अस्मिन शास्त्रे व्याकरन शास्त्रे तस्य नियमत्वेन उपादानम कथम इति प प्राप्तेच अन्यतर निवृत्थि पलको विधिही नियम विधिही भवती। एता व्रीहीन अवहंती इती। अवहननेन तुषविमोकस्य अप्राप्तिर वर्थते। पक्षेतु तस्य प्राप्तिर वर्थते। अवहननेन अथा अप्राप्तस्य अवहननस्य पक्षे अप्राप्तस्य अवहननस्य प्राप्तिर्तम तद वाक्यमारब्धम। एमश्य पक्षे अप्राप्तस्य प्रापक विदिही नियम विदिही इत्ति उच्चते अतहा तत्र इतर व्यावृत्ति ही फलितार्तो भवति तत्र नखविदलनेनेवा यंत्रेशु प्रक्षेपेनवा तुषविमोकहन कारियहाईती इतर व्यावृत्ति ही थत्र पलितार्त रूपेन प्रतियते वाच्यार तत्वेन प्राप्तस्य विशेस्य प्रापकत्म अ शाक्षाथ शब्दवाच्यो भवति आत्र इतर व्यावृत्ति रूपा अर्तस्तु फलितार तहा इती तत्र नियम विदेहे परियवसन्ना अरत हा। इती तत्र नियम विदेहे परियवसन्ना अरत हा। इतर नियम विदेहे परियवसन्ना अरत नियम विदेहे परियवसन्ना अरत हा। इतर नियम विदेहे परियवसन्ना अरत हा। इतर नियम विदेहे परियवसन्ना अरत नियम विदेहे परियवसन्ना अरत हा। इतर नियम विदेहे परियवसन्ना अरत नियम विदेहे परियवसन्ना अरत हा। इतदुक्तम भाष्ये लगुत्वाच शब्दो पदेशहा। लगियान शब्दो पदेशहा। गरियान अपशब्दो पदेशहा। तद्यता गौरित्यस्य शब्दस्य गावी गोनी गोता गोपो तलिका इत्येव मादया अपब्रम्शाहा इस्टान वाख्यानम खल्वपी भवती इती एवंचा शब्दो पदेशे एव लाघवं वर्तते अपशब्दो पदेशे गौरवं वर्तते एताहा एकस्चे साधुशब्दस्य अनेके अपशब्दाहा वर्ततते तरही साधुशब्दे व्याहा संख्यायाम अपशब्दाहा अनेके वर्ततते अताहा अपशब्दानाम सं अतहा लगियान शब्दो पदेशह इती भाष्यकारेन उग्तम। तरही एता वता किम सिद्धं। लागवेन शब्दो पदेशद्वारा शब्दानुशासनम इदं प्रवर्तनियं। इती सिद्धं। एवं सिद्धे पुनहात्राशंकाकृता किम सब्दो पदेशक कर्तव्याः चेत किम सब्दानाम पृतिपत्तव। शब्दानाम ज्यानार्तम पृतिपतपाटः कर्तव्याः गवुहु, अश्वह, पुरुषह, हस्ति, शकुनिही, मृगह, ब्राम्मनहा इती एवं रित्य पृतिपतपाट कर्तव्याः, इती पुनर अत्र प्रश्नहा अत्र चोधिताह भाश्यकारेना। तरही तत्र समाधान मुझतं पृतिपततव्याः शब्दो पदेशह न कर्तव्याः सह अनब्यु पायाः भवतिन, अयम्ताबत उपायो नास्ति, समीची नht उपायह ना शब्दानाम प्रधिपत्तव प्रधिपद पाठस्यो पदेशा हा इती यहा उपाया हा बरतते सहतुन युक्ता हा एतो ही तत्र शुरुयते शुरुतिवाक्यम किंचिद ब्रहस्पतिर इंद्राय दिव्यम वर्ष सहस्त्रम प्रतिपदोक्तानाम शब्दानाम शब्द पारा प्रोवाचा नांतम जगामा इती। ब्रहस्पतिष्च वक्ता इंद्रश्च अध्येता दिद्यम वर्ष सहस्तरम अध्येनकालहा नचा आंतम जगामा इती। प्र दिपाद पाटस्य प्रदिपाद पाटस्य प्रदिपाद पाट अध्येन अधेनत स्माप्तिष्च वक्ता इत्या आध्येन relent नाचा इती तात परियम। एवं शती। अध्य अध्यत्वेतु न प्रष्टव्यमेव किम्पुनर अध्यत्वे तदेव भाष्यकारह वदती एवं ही शुरुयते ब्रहस्पतिरिंद्राय दिव्यं वर्ष सहस्त्रम प्रतिपदोक्तानां शब्दानां शब्दपारायनं प्रोवाच नांतन जगामा इती ब्रहस्पतिष्च प्रवक्ता इंद्रस्च अध्यता दिव्यं वर्ष सहस्त्रम अध्येन कालहा इती तत्रापी उक्तम दिव्यं वर्ष सहस्त्रम अध्येन कालहा ततापी न प्रतिपदपाटेन शब्द प्रतिपत्ती नईव जाता इती कते यती किम पुनर अध्यत्वे, अध्यत्वे कावास्थिति स्याद, प्रधिपद फाटेन, शब्द प्रधिपत्ति संभवतिवा इत्युकते सूतरामन, यस सर्वता चिरन जीवती वर्ष शतम जीवती, अध्यत्वे तु यस तावा चिरन जीवी इत्युकते सोपी, कति वर्षान वर्ष शतम जीवती इती कथयती तत्रापी तस्य अध्येन कालहा कथम प्रवर्तते कथम भवती इती भाष्यकारहा स्वयं कथयती चतुर विष्च प्रकार इही विद्या उपयुपता भवती आगमकालेन, स्वाध्यायकालेन, प्रवचनकालेन, व्यवहारकालेन इती विद्याया उपयोगस्तावत चतुर्षु कालेशु भवती चतुर्षु कालेशु विद्या उपयुज्यते इती वस्तवह अत्र विद्यायाहा कालहा आधार भूताहा तथा प्यत्र आधारस्य अर्थ अधिकरनस्य करनत्वेन विवक्षायाम अत्र तृतिया विवक्तिफ प्रयुक्ता वर्तते हैं चतुरुषु कालेशु विद्या उपयुक्ता भवती ती वक्तव्यम, चतुरुभीही कालेईही विद्या उपयुक्ता भवती ती अत्र कतितम वर्तते, अधिकरनस्य करनत्वेन विवक्षायां तृतिया विवक्तिफ प्रयुक्ता वर्तते अत्र, तरही आगमकालेन, स्वा अध्याय काले च विद्यार्तिने अन्नवस्त्रादी लाभा विद्याया हा उपयोगा हा। अन्नवस्त्रादी लाभा विद्यार्तिने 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 अन्नव इतनतत विशेषवद लक्षनं प्रवर्त्यम येधाईन अल्पेन यतनेन महतों महताह शब्धवगान प्रतिपद्येरन. उतनतत किम तत सामान्य विशेष लक्षनं नाम उच्चछद अपवाद हा. कर्तव्या हा, कतन जातिय कहा पुन हा उच्छरगो नाम कहा, अपवादो नाम कहा, तरी प्रश्णा जायते, उच्छरग अपवाद मुखेन, लगुना उपायेन, शब्दा नाम प्रतिपत्ति ही कर्तव्या इत्युक्तम, तरी को नाम उच्छरग हा, को नाम अपवाद हा, इ किन्चित विशेषधर्मं पुरस्कृत्या किन्चित कार्यम विदधातियत शास्त्रम तत शास्त्रम अपवाद शास्त्रम इती वक्तुम शक्यते अस्य उदाहरनम भवती माठरकॉंडिन्यो परिवे विशाताम इती तरही परिवेशन क्रियायां मात्रकुंडिन्यों प्रवर्तेताम इती ताद परियम तरही अत्र प्रतमवाक्यम वर्तते ब्रामनाह बोज्यन्ताम इती दुतियम वाक्यम वर्तते मात्रकुंडिन्यों परिवेविशाताम इती तरही आत्र पूर्ववाक्यम सामान्यम धरम्मं पुरस्कृत्य प्रवृत्तम वर्तते ब्रामनत्वम सामान्य धर्महा माठरत्वम कौंडिन्यत्वम्च विशेश धर्महा भवति ब्रामनेशु वर्तमान कस्टन विशेश धर्महा तरही विशेश धर्मं पुरस्कृत्य यद्चास्त्रम यद्कार्यं विदधाती तत्चास्त्रम अपवाद शास्त्रम इति वक्तव्यं तरही माठर कुंडिन्य यो कृते परिवेशन क्रिया विहिता तरही विशेश धर्मं पुरस्कृत्य विहिता वरतते प्रतम वाक्यम ब्रामनानां कृते बोजन क्रियाम विदधाती प्रतम वाक्यम तरही सरवेपी ब्रामनाहा बोजनार्तम तत्र सिद्धाहा तत्र विशेश भूताये वर्तंते माठर कुणिन्य गोत्रोत पन्नाहा ते तावत न बोजनार्तम सिद्धा भवंती तु परिवेश चौव भूजने प्रवर्च थो यूँ अ क्रिया यां प्रवृत्ता भवंती हिती। ता फूर्य थिकार्यम् पुरस्क्रित्यान यां किहिंगल ओन्करुती। थो टृसरे यूद्यितिअन नां ब। belong मैं बुज्याटाप न जोस्पान도र्भू K Heavenly Pentagon बोजनार हा इत्यार्थ हा लभ्यते तद्वदेव अत्रा पी उत्सरगा अप्वाद मुकेन लगुना उपाइन शब्दानाम प्रतिपत्त ही अत्र व्याकरण शास्त्रेपी कारिया यथा स्वयमत्र वाश्यकारह कथे यती सामानेन उत्सरग कर्त व्यहा तद्यता कर्मन्यन तरही कर्मवाच के जुतियांते उपपदे धातो हो अनप्रत्यों विधियते। तरही सर्वेभ्यापी धातुब्याहा कर्मवाच के उपपदे सती अनप्रत्य प्रवर्तते धातो हो। तरी कुम्भम करोती इती कुम्भम इती कर्मवाच के उपपदे खरीन धातो अनप्रत्यक्रते कुम्भका रहा इती रूपम पुनहा अपरम सूत्रम लिखितम आतोन पसर्गे कहा इती तरी कर्मवाच के उपपदे धातु हु आकाराम्तस चे तत्रक्क प्रत्य कर्त व्याहा इत्युक्तम। तरी गाम्ददाती इती गोधाहा इती रूपम सिध्यती। तरही आकारांत धातु विशाये अनप्रत्यों प्रवर्तते अपितु कप्रत्य प्रवर्तते तरही अनप्रत्य केभ्या धातु भ्या इतीचे आकारांत वितिरिक्तेभ्या धातु भ्या अनप्रत्य प्रवर्तते इत्थम उत्सर्ग अपवाद मुखे न शब्दानां प्रति पत्तिर भवितु मरहती तरी कुम्भा का रहा, सूत्र का रहा, भाष्य का रहा, इत्येवं रित्या तत्सद्रशाह भवश्चप्दाह तत्षास्त्राध्यनेन सिद्धा भवंती ती नातुम शक्यते, गो दहा, कंबला दहा, वरा दहा, इत्यादी निरूपानी आतोन निरूपानी पसर भवाव द मुखेन, अन्यतरो पदेशेन अन्यतराऊ थ्य ज्ञाणम भवती, एत्यातरूपादेश अलम शक्यते, पुनरत्र साध्यान उपायक इती प्रश्णे शब्दो उपदेश एव साधियान उपायाँ इत्यक्तम, अस्तु तत्राकि साधु शब्दान उपदेश कतंकरत प्रतितपतपाथ ध्वारा अवा इती प्रश्णे नायम उपायह भवती तस्यकृते प्रतिपद पाठाद्वारा शब्द प्रतिपत्यर्थम महान कालह पेक्षते अध्यत्वेतु यस्तावत चिरम जीवती सोपी वर्ष शतमेव जीवती अतहा अध्यत्वे पुरुशानाम अल्पा युष्त्वात अयम कालह प्रतिपद प्रतिपद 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 द्रव्यम इति अर्था जातिर अर्थोवा वेक्तिर अर्थोवा शब्दस्य अर्था शब्दा अर्थोव सर्वदा सहितोव न कस्चन अर्था रहिताह वर्तते न कस्चन अर्था शब्द रहिताह वर्तते सर्वस्यापी शब्दस्य कस्चन अर्थाह वर्तते सर्वस्यापी अत्र व्याक्रन शास्त्रे जाती ही व्यक्ति ही एतत उभयम शब्दस्य अर्थो भवती तदेव भाष्यकाले ने उखतम उभयम इत्याह कथम्यायते उभयता ख्याचारेन सूत्रानी पटितानी वरतंते आकृतिम पदार्थम मत्वा जात्या ख्यायाम एकस्मिन भहुचन मन अन्यतरस्याम इत्युच्य ते द्रभ्यम पदार्थम मत्वा सरूपाना मेकशेश एक विभक्त उइत्यकशेश आरभ्यते इति तरही पाणिने हे सुत्रान्येव अत्रप्रमान भूतानि वरतंते शब्दस्य जाती ही तदा व्यक्ति ही उभयम अरताह इत्यत्रा जात्या जात्या ख्याया मेकस्मिन बहुचरम अन्यतरस्याम इती इदम सूत्रम शब्दस्चे जातिरताह इत्यत्र प्रमानम तत कथम प्रमानम इती चे दुच्यते तधी जात्या ख्याया मेकस्मिन बहुचरम अन्यतरस्याम इती सूत्रेन बहुचरम विधियते यदा जातिही शब् अप्राप्त में आने न विदीएदे। प्राप्त बहुआ चन विधान में अत्र शब्दस्य जातिर अर्थ या इत्यत्र प्रमानम भवती सरूपानाम एक शेश एक विभगत विची सूत्र में अनेक व्यक्ति भोधनाय अनेक शब्द प्रयोगा पत्तव गवरवा पत्या एकेन शब्दे नई अनेक आर्थ प्रतीत अर्थार कश्णन्याय अर्थते प्रत्यर्थम शब्द निवेश हाईति यावंता अर्था संति तावंता शब्दा प्रयोगत व्याईति अस्यन अर्था तरी दशगटा संति चे दशानाम घटानाम भोधनाय दशवारं दशकृत्वह घटशब्द प्रयोगत व्या भवत एवं सति गौरवं स्यात तो एतार्श गौरव परिहार आया एक शेश विधायकं सूत्रमिदमारब्धं सरूपानाम एक शेश एक विभक्तव। एदी शब्दा सरूपास चे तत्र एक विभक्तव परियोक्तव यहा एन सर्वोप्यरता वगंतुम शक्यते। शिष्यमानाहा लुप्यमानार्ता विधाई इति म्यायेन यह अवशिष्टो भवती सहा लुप्यमानानाम शब्दानाम ये अर्थाहा तान अर्थान बोधयती अतहा एक एव शब्दाहा अन्येशाम सर्वेशाम पदार्थानाम बोधकाह भवती इत्युक्तम तरही जात्याख्यायाम एकस्मिन बहुचन मन्यत्रस्याम इतिधम सूत्रम, शब्दस्य जातिर अर्ताह इत्यत्र प्रमानम, सरूपानाम एकसेश एक विभक्तव इतिधम सूत्रम, शब्दस्य व्यक्तिर अर्ताह इत्यत्र प्रमानम, अतहा व्याकरन शास्त्रयास्मिन जात आती ही वेक्ति इही एतत उभयम शब्दस्य अर्थो भवती इत्यवगम्यते ततफपरम एता बता अर्थविशय का प्रश्णं कृत्वा तस्य समाधानम चा भाश्यकारेन खतितम। इधम एकम वार्तिकम वरतते सिद्धे शब्दा अर्थ संबंदे लोकतो अर्थ प्रयुकते शब्द प्रयोगे शास्त्रेन धर्मनियम हा यथा लौकिक वाईदिकेशू इति इधम एकम वार्तिकम। अनेन वारतिकेन शब्दाह नित्य हा उता कार्याह इति प्रश्ण स्य सम अत्र अचार्याश्य लक्षन मिदां प्रवर्त्यां पानिने सूत्रानी कथम प्रवृत्तानी वर्तंते शब्दाहा नित्याहिती मत्वावा उता कारियाहिती मत्वावा नित्याहिती मत्वा प्रवृत्तम प्रवृत्तम वर्तते पानिने सूत्रम इती प्रश्णस्य आशया हा पानिनी ही शब्दार्थ संबंदानां स्रष्टा अर उतस मर्ता इती प्रश्णस्य गुडाभि प्राया हा एवंचा अस्य प्रश्णस्य समाधान मेव अनेन वार्तिके न क्रियते शिद्धार्थ सम्मन्दे लोकतो अर्थ प्रयुक्ते शब्द प्रयोगे शास्त्रेन धर्मनियमा हा इता लौकिका वैदिकेशु इती इनमेव सम्पूर्णम वार्तिकम वर्तते अस्य खंडशह अत्रभाश्य व्याख्यानम कृतम वर्तते अस्य वार्तिकस्य चत्वारह खंडाह वर्तते शिद्धे शब्दार्थ सम्मन्दे इती प्रतमह खंडाह लोकतो अर्थ प्रयुक्ते शब्द प्रयोगे शास्त्रेन धर अत्र लोकताह इती शब्दाह सक्रदेव प्रयुक्तो वरतते सिद्धे शब्दार्त संब्दे लोकतो अर्थ प्रयुक्ते शब्द प्रयोगे शास्त्रेन धर्मनियमा इता लौकिक वैदी केशु इती अस्मिन वार्तिके लोकता हा इत्य अयम शब्दा हा सक्रदेव प्रयुक्ता हा अधिक्रित्यात्र कथयामी अत्र सिद्धे शब्दार्थ सम्मंदे इति प्रतम हा कंड़ा शब्दार्थ सम्मंदे इत्यत्र कथम विग्रह वक्तव्या इति प्रश्ण हा अत्र सिद्धे शब्दार्थ सम्मंदे इत्यनेन प्रतम खंडेन शब्दस्य नित्यत्वं प्रतिपाद्यते शब्दार्थ सम्म तस्मिन शब्धार्त संबंदे एवं अत्रय द्वंद्व समासा श्रयनेन शब्दस्य अर्थस्य तता तयो हो संबंदस्य चे नित्यत्वं बोध्यते एवंचे शब्दों पी नित्या हा अर्थों पी नित्या हा तयो या संबंदा हा सो पी नित्या हा एवंचे शब्दार्त स प्रयुकत हा सिद्ध शब्दह नित्याँ वारतिके सिद्धशब्द स्थेशू अभिचाली पूर्च प्रतीते वारतिके युड़ियो अत्रभाश्य वच्रम इदम नित्य परियावाची सिद्धशब्दहा कथम यायते आयम प्रयुक्तह सिद्ध शब्दा नित्य परियाय वाची इती यत कूटस्थेशु अभिचालीशु भावेशु वर्तते तद्यता अत्र नित्यस्येद लक्षण मुक्तम अत्र कूटस्थम अभिचाल यनपायोपजन विकार यनुत्पत्य अभृद्धिव्यय योगी यत तत नित्यम इती तत्र कूटस्थम कूटम नाम अयोगनः इत्यर्तह कूटव अयोगनवत तिष्ठती इती कूटस्थम तद्वत स्थिरम इत्यर्तह विचालह अभिचाली नाम रूपांतरा प्राप्तिही विचालह अभिचाली नाम रूपांतरस्य प्राप्ति यस्यन भवती तद इत्यर्तह यथा पयसह दद्यादी रूपता पयहा ददी रूपे न परिणमते रूपांतर प्राप्तिर वर्तते यत्र रूपांतर प्राप्तिर नास्ती तद अभिचाली इत्युच्चते तद परम अभिचाली अनपायह अनपायो नाम अपचयह अपचय नित्या परियाय वाची सिद्ध शब्द प्रयुक्तों वरतते। इत्य अवगम्यते अतहा शब्दार्थ संबंदाह नित्य भूताह इत्य अर्तहा अस्मात वार्थिकस्य प्रथम खंडात अवगंतुं शक्यते धन्यवाद हाँ